बिनोत पासवान ग्राम लख्खा पुजिला जमुई का निवासी है और उनका घर में आग लग जाने से उनका घर का सारा सामान जल कर राख हो गया है उनका घर जल जाने से वे बेघर हो गये हैं और उनके पास रहने और खाने का कोई इंतजाम भी नहीं है आपका घर में आग लगने से कितना का नुखसान हुआ है? लगवाग एक लाख रुपे का नुखसान हुआ है उसमें क्या क्या चीज जला है? घर का सारा समान जल गया राशन, पानी, कपड़ा, चौंकी, केबाड, सिलाई, मसीन अभी आप सारा समान घर का राख हो गया जल क्या चीज जल की अभी आप इस घर में कितने परिवार आते थें? ठांड का मोसम खतम होने के बाद जब भी गर्मी का मोसम आता है तो आग लगने के घटना हमेशा सामने आती है जिसमें ज्यादा तर घर जो भी जलते हैं उसमें खपड़ा और फूस का होता है जो गरीब और विपेल परिवार के लोगों का होता है ये लोग दस साल कड़ी मेहनत करने के बाद एक घर को बना पाता है वो भी घर आग लगने के कारण जल जाता है तो आपका घर जल गिया है तो अभी आप कहां राते हैं दुसरे पर के घर मे राते हैं और इससे आपको क्या-का परेशानी हो रहा है बहुत कुछ परेशानी है सब जीत तो जर गया तब में दुसरे घर में हम जैसे की सुने की आग लग गया तो जमोई से जो हैनव थाना में फोन करके भेजबा दिये कि जो पुताने वला गाड़ी होता उस गाड़ी से बोजबाया उर्सव चल गया तो हम पहुचे पहुचे तो देखे कि जला हुआ था तो फिर सीयो वीडियो के सघरकान करमफर किये तो उनका जो नुकसान हुआ आग लगने से उसमें आप किस तरह का सही मुवजा देलाना चाहेंगे जो नियम सरकारी है ना तो सीयो वीडियो से बोले हैं बोला कि देदेंगे दस दिन या पांच दिन जो भी लगे देदेंगे सरकारी तोर पर से जो मिलता है नियम अबलिश मैं इस वीडियो को इसलिए बनाया हूँ कि मैं भी उसी गाउं के गरीप परिवार से आता हूँ और जिन लोगों का घर जला है उनका आर्थिक स्थिती को बहुत अच्छी तरह से समझता हूँ मैं चाहता हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से ये लोग सरकारी उनका लाहव लेकर फिर से घर बना सके क्योंकि समाज में जिन्दगी जीने के लिए एक घर होना बहुत जरूरी है वीडियो देखने वाले मेरे सारे साथियों से निवेदन है कि मेरे जमूई परखंड के वीडियो का मुबाइल नमर चोरानवे एक तीस एक असी बेरासी आड़सट पर कॉल कर दवाब बनाएं और इस समस्य को दूर करने में हमारा मदद करें मैं सोग पासवान गराम लखापूर होस्ट काकन जिला जमूई बिहार से इंडियान हट के लिए